हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सबका channel enjoy gardening and nature में। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ cane begonia की केयर कैसे करें। वैसे बिगोनियाज़ के बहुत सारे वैरायटीज़ होते हैं, उनमें से एक cane begonia भी है और cane begonia की केयर थोड़ी सी डिफरेंट होती है बाकी begonia से। इसमें आप लीव्स देखेंगे इस तरह का विंग जैसा लगता है, इसलिए इसे angel wing begonia भी कहा जाता है। और ये जो प्लांट है जिसमें स्टेम जो है इस तरह से निकलता है।
और जैसे जैसे cane begonia की हाइट बढ़ती है हमें प्लांट को सपोर्ट देना पड़ता है, नहीं तो ब्रांच या स्टेम जो है नीचे की तरफ झुकने लगेगा और अपने आप टूट भी जाता है कभी कभार। इसलिए हमें प्लांट को सपोर्ट देना पड़ता है ताकि प्लांट एक अच्छे से शेप ले सके। और बेटर रहेगा प्लांट को आप टाइम टू टाइम प्रून करें ताकि प्लांट बुशी हो, ज़्यादा हाइट ना बढ़े प्लांट का। बिगोनियाज़ के सारे वेराइटीज़ को ब्राइट लाइट पसंद है, इसलिए ट्राई करें cane begonia को भी आप ऐसी जगह रखें जहाँ प्लांट को ब्राइट लाइट मिले, एटलीस्ट मॉर्निंग की सनलाइट मिले। अगर प्रॉपर लाइट प्रॉपर सनलाइट नहीं मिलती है तो लीव्स का जो पैटर्न बनता है या जो वेरिएशन होनी चाहिए लीव्स में वो प्रॉपरली नहीं बनती है। इसलिए ऐसी जगह रखें जहाँ हर एरिया में प्रॉपर लाइट प्लांट को मिले। एक्चुअल जो लीव्स में पैटर्न बनता है वो इस तरह का बनता है, लेकिन जो न्यू लीव्स है कहीं कहीं पे आप देखेंगे, देखिए न्यू लीव्स में भी इस तरह का पैटर्न बनता है जहाँ प्रॉपर लाइट मिलती है। और जहाँ न्यू लीव्स हैं बट प्रॉपर लाइट नहीं मिल रही वहाँ पर लीव्स में कोई पैटर्न नहीं बना हुआ है, कोई स्पॉट नहीं है, जो एक्चुअल इस लीव्स का जो डिज़ाइन है वो आपको दिखने को नहीं मिलता है। इसलिए ट्राई करें प्लांट को प्रॉपर लाइट मिले, मॉर्निंग की सनलाइट प्लांट को मिलनी चाहिए, ब्राइट लाइट मिलनी चाहिए आप जहाँ पे भी रखते हैं प्लांट को। बात करते हैं cane begonias के लिए किस तरह का soilmix तैयार करें। Cane begonias के लिए soilmix में हमें लेना है forty percent garden soil, thirty percent vermicompost, thirty percent perlite. Perlite ना हो तो परलाइट की जगह सैंड भी यूज़ कर सकते हैं। कोकोपीट का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है cane begonias को ग्रो करने के लिए। जो बाकी बिगोनियाज के वैरायटीज़ हैं उनमें हमें जो soilmix बनाते वक्त सॉइल की क्वांटिटी बहुत ही कम बनानी है, soilmix बहुत ही लाइट बनाना है क्योंकि रूट बहुत छोटा होता है और रूट को फैलने में हेल्प मिले, इसलिए soilmix जो है हमें बहुत ही लाइट हल्का बनाना होता है। तो ये डिफरेंसेस है soilmix में cane begonias और ऑर्नामेंटल बिगोनियाज में। Cane begonias में जो सॉइल की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ानी पड़ती है, बट बाकी बिगोनियाज में सॉइल की क्वांटिटी कम करनी पड़ती है। बाकी बिगोनियाज की तरह ही इस प्लांट को यानी कि cane begonias के जितने भी वैरायटीज़ हैं उन सबको मॉइस्ट सॉइल पसंद है। प्लांट में वाटर की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है स्पेशली गर्मियों के सीज़न में, तो वीक में तीन बार ज़रूर प्लांट को पानी दें और विंटर में आप वीक में दो या एक बार ज़रूर पानी दें। और हाँ, समर के सीज़न में जब आप पानी देते हैं उस समय वाटर का स्प्रे लीव्स एरिया में भी करें, बट ट्राई करें प्लांट को पानी देने से पहले सॉइल को अच्छे से चेक कर लें, क्योंकि ओवर वाटरिंग ज़्यादा पानी देने पर भी प्लांट डाई कर जाता है या बहुत कम पानी दे तो भी प्लांट के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए सॉइल को चेक कर लें पानी देने से पहले।
और अब बात करते हैं प्लांट की प्रोपगेशन कैसे करनी चाहिए। प्लांट को हम कटिंग से भी प्रोपगेट कर सकते हैं, प्लांट को लीव्स से भी प्रोपगेट कर सकते हैं, बट फास्ट रिजल्ट नहीं मिलता है लीव्स से प्रोपगेट करें तो कम से कम वन मंथ रुकना पड़ जाता है। बट हाँ, कटिंग से प्रोपगेट करते हैं तो फटाफट हो जाता है, रूट डिवीजन से भी अच्छे से हो जाता है। बट हाँ, जब भी आप कटिंग को लें तो ट्राई करें थोड़ा सा मैच्योर प्लांट लें, बहुत ही छोटा या बहुत न्यू जो ब्रांच या स्टेम निकल कर आए वैसा ना लें, जो मैच्योर होता है उस तरह का लें। और हाँ, न्यू ब्रांच या स्टेम है तो भी आप ट्राई करें कि उसका जो जिस एरिया से आप कट ले रहे हैं वो एरिया हार्ड हो। begonia के कटिंग को आप वाटर में प्रोपोगेट करके या सॉइल में या फिर सैंड में प्रोपोगेट करके ग्रो कर सकते हैं। जो soilmix मैंने बताया है सेम soilmix लेकर। और हाँ, जब भी आप पॉट चूज़ करें, पॉट में अच्छी ड्रेनेज होल होनी चाहिए ताकि जब भी आप वाटर करें ड्रेनेज होल से वाटर बाहर निकल के आ जाए। प्लांट में जो ओवर वाटरिंग से भी प्लांट ख़राब होता है, इसलिए ध्यान रहे कि वाटर जो है पॉट में रुके ना। cane begonias को अगर बुशी बनाना है, cane begonias अगर लेगी ना हो, cane begonias के बेस एरिया से बहुत सारे स्टेम निकल कर आए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो एरिया आप देख रहे हैं प्लांट का, इस एरिया से कट करना है, बिल्कुल यहाँ से आपको कट करना है। और आप देखेंगे और भी ब्रांचेस निकल कर आ रहे हैं, प्लांट बुशी हो रहा है, बहुत सारे स्टेम भी बेस एरिया से निकल कर आते हैं इस तरह से करने पर, नहीं तो प्लांट जो है लेगी होता चला जाएगा और बेस एरिया से स्टेम बहुत सारे निकल कर नहीं आएंगे। तो ये आप ध्यान रखें, टाइम टू टाइम आप प्लांट की प्रूनिंग करें। बिगोनियाज़ को प्रून करने का सही टाइम होता है आफ्टर फ्लावरिंग। आफ्टर फ्लावरिंग आप बिगोनियाज़ को प्रून कर सकते हैं। और बिगोनियाज़ को कटिंग से ग्रो करने का सही टाइम रहता है फेब से लेकर मई के बीच। इस टाइम आप बिगोनियाज़ को कटिंग से ग्रो कर सकते हैं अगर फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो। वैसे तो cane begonias की जितनी भी वैरायटीज़ हैं उनको ग्रो करते वक्त ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलती है। पेस्ट का भी अटैक बहुत ही कम होता है इस तरह के बिगोनियाज़ में। अगर हाँ कभी कभार पेस्ट का अटैक देखने को मिल भी जाए तो नीम ऑयल का स्प्रे अच्छे से करें। और ओवर वाटरिंग से बचे, प्लांट को ज़्यादा पानी देने पर रूट रॉट का प्रॉब्लम देखने को मिलता है, प्लांट ख़राब हो जाता है। कम पानी भी ना दे प्लांट को, सॉइल को मॉइस्ट रखना है। cane begonias को आप सिक्स टू एट इंच के पॉट में ग्रो कर सकते हैं और सेम पॉट में तीन से चार साल तक ग्रो होता रहेगा। बस हाँ, अपर लेयर का सॉइल रिमूव करके आप नया सॉइल ऐड कर दिया करें। सीवीड का फर्टिलाइजर आप दे सकते हैं half teaspoon full one litre water में मिलाकर। होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कोई भी क्वेश्चन हो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Bye bye.